मेरे गुरुदेव की महिमां बड़ी अद्भुत निराली है हैं भर जाती वो सब जोली जो जन्मों से ही खाली है हैं भर जाती वो सब जोली जो जन्मों से ही खाली है यहां तम की नहीं सत्ता यहां हर दिन दिवाली है भराया लोग के अंतर में नजर में प्रेम लाली है मेरे गुरुवर्ष्यूत्रि पुरारी जिन की महिमाभा एकत्ते समाद्यों सत्ते वं विशयो दो इस्तो घटो मृण मैं धीमयो मृण मयो मानमे आश्यात् साक्षी भास्यस्तु धीमया आन्वय व्यतिरेकाभ्यां धीमयो जीव बंधक्रेत् सात्यास्मिन्सुख दोखेस्ताहा तास्मिन्नसतिनद्वयम् सति एवं यह है पूरे के सवेरे का जितना हम लोगोंने सर्मन किया उसका निश्कर्स है सतिमाने होने पर इस प्रकार से होने पर दो बात हमको समझ में आई कौन सी जैसे हमने कहीं पर कोई चीज देखी घड़ा देखा कोई किचाब देखी तो वहां घड़ा एक तो है मिट्टी का पांच महा बोतों का बना हुआ कोई न कोई एक आकार देखा रूप देखा तो एक तो बाहर हमने कोई चीज देखी विशय देखा और दूसरे उस चीज को देख के हमारे चित पर एक संसकार पड़ता है और हमारा जो चित है उसको देख के विशलेशन करता है कि अच्छा है कि बुरा है कि सुखवाला है कि दुखवाला है कि पाना है कि त्यागना है तो दो चीज हमको समझ में आई एक बाहर दिखाई पड़ने वाला जगत जो पांच महा भोत का है और एक भीतर वाला हमारा जगत भीतर की मन की दुनिया जिस मन के भीतर सब अच्छा बुरा अपना पराया राग डेश हां दिलाब सबका सब भरा पड़ा है तो जितना कुछ हमारे मन की भीतर है उसको हम कहते हैं संसार और जितना बाहर की तरफ दिखाई पड़ता है उसको हम कहते हैं जगत तो जगत और संसार को एक जैसा न समझो जगत के लिए हमने कहा था जिसका जनम होता है जो दिखाई पड़ता है जिसका परिवर्तन होता है जिसको इंद्रियों से हम पकड़ सकते हैं उसको हम कहते हैं जगत और जो हमारे मन के भीतर होता है उसका जनम नहीं होता बलकि प्रतिविंबित होता है भाशित होता है ओ कल्पित होता है तो उसका जनम नहीं है जैसे सपने में सपने में हाथी देखा तो उसका जनम नहीं है तो ऐसे मन के भीतर जो चीज आती है उसका जनम नहीं है बलकि उप्रतीत ही होता है तो मन के भीतर जितना कुछ है उसको हम नाम देते हैं संसार जब हम कहते हैं कि ज्ञान से संसार मिट जाता है तो मन के संसार का निराकरण है वहाँ पे अब ऐसा मत समझो कि ज्ञानी कोई हो गया तो उसको पानी पानी नहीं दिखाई पड़ेगा ब्रिक्ष ब्रिक्ष नहीं दिखाई पड़ेगा दिखेगा तो जगत ज्योंका त्यों दिखेगा लेकि किसी को आपने मन से समझ लिये और बहुत बारत वैसा होता है कोई बहुत हमारा कल्यान करने वाला है हमारा भला सोचने वाला है और हमारा मन उसी को दुस्मन समझ बैठे क्या करोगे फिर और अज बेवहार हो इसी करने लगता है पिता जी ने दो थपड मार दिया बच्चे को पिता जी का मन का भाव है इसका भला हो कल्याण हो और बच्चे को लगा इन से ज़्यादा बड़ा दुस्मन कोई है नहीं घर छोड़ के भाग गए जाके फिर किसी धाबे पर कप प्लेट धोएगा प्लेट फारंपपड़ा होगा भीक मांगेगा क्यों गया तुम भाग करके बहुत जो पिता मेरा कल्याण चाहते है ओ जगत में है पिता का सरीर पिता का सरीर ब्रड मही और मेरे जो मन में आया कि मेरे दुस्मन है एक क्या हुआ मनु मही समझ में आना चाहिए ना ये मनु मही है तो दुख हम को किस ने दिया पिता जी ने दुख नहीं दिया दुख हम को किस ने दिया हमारे मन के संसकारन दिया हा ना और लगबग आप देखना यही दिखाई पड़ता है जगत में बिल्कुल ए पूरी दुनिया का यही खेल है, हमारे अपने मन के भीतर सारा कुछ भरा पड़ा है, और ये जो मन है, अब इसको कहते हैं देखो दो तरीके से विचार करो, दो तरीके हैं, साधना का दोई उपाए बताया था, शुरुआ से याद होगा तो, अन्वय और बत्रेक हैं ना, साधना का दोई तरीका है, याद तो ऐसा विचार कर लो कि सब में सत अनुस्यूत है, और याद तो ऐसा विचार कर लो कि सब में नाम रूप का बत्रेक है, याद है ना, जो लोग पहले दिन से नहीं आये थे, नहीं समझोगे तो कोई बात नहीं जो लोग पुराने उनको पढ़ा रहा हूं अन्वय समझे बितरेक समझे अन्वय और बितरेक दोई उपाय है साधना का जैसे जब हम कहते हैं कि कुमार के घर के सामने मिट्ट घड़ा है कुलहड है सकोरा है दिया है तो सावब में मिट्टी ब्याप्त है इसका नाम है अन्वय सावब में एक तत्व को देखा इसका नाम हुआ अन्वय इसको कहते अन्वय अन्शूत है ब्याप्त है आप इतने लोग बैठे हो इतने लोग बैठे हो कोई पांच फुटका है कोई छे फुटका है कोई गोरा है, कोई गाला है, कोई पूरुस है, कोई इस्त्री है, लेकिन सब में मनुस्यत तो ब्याप्त है ना, आप सब क्या हो, इसका नाम है अन्वे, इसका नाम है अन्वे, लेकिन एक काला है, उसका दूसरे में ब्यत्रेक है, समझे रहा है, एक इस्त्री है, तो इस्त्र में ब्यतिरेक है, ब्यतिरेक माने, जो चीज सब में नहीं है, वो जूटी होती है, और जो सब में है, उसका नाम होता है सात, वोँ अन्रय, तो दो ही तरीके हैं समझने का, अन्रय और ब्यतिरेक इसे की विचार से समझो तो जब हमने ए दृष्टांत दिया कि एक है हमारी इंद्रियों की पकड में आने वाला जिसको हमने कहा इस्वर की बनाई स्रिष्टी और दूसरा है हमारे मन के भीतर भासित होने वाली दुनिया जिसको हमने कहा मनो मही संसार तो अन्वय और वितरेक से ये समझो कि ए सुख और दुख कहां से आया बाहर का जो ब्रिक्ष है उससे ना तो हमको सुख मिला ना तो दुख मिला चाया मिली आक्सीजन मिला गर्मी लगे थी उसके नीचे बैठ गए चाया मिलना अलग चीज है और सुख और दुख मिलना अलग चीज है दोनों की बात लगातार आप लोग तो ब्रेक्ष हमको सुक दुख नहीं दे रहा है लेकिन वो ब्रेक्ष मेरा है उसको मैंने लगाया था दस साल पहले अब उससे जब जब हम उस पेड़ को देखेंगे दिल गदगद होगा मैंने लगाया था क्या हुआ इसका नाम अब उससे हमको सुक मिल रहा है ना फिर मेरे पेड की डाल कोई तोड़ेगा तो अब दुख होगा तो पेड की डाल तोड़ने से दुख नहीं हो रहा है नहीं तो highway किनारे तो इतने मोटे मोटे पेड काटकी गिरा दिया बुल्डोजर से आप रोते रहो फिर बोले नहीं ओ तो पेड मेरा था यह नहीं न, जहांसे जिसके कारण आपको सुक और दुख मिल रहा है, वो कौन सा है? वो मन के कारण, इस जगत की कोई चीज, कोई भी छीज, इश्वर की बनाई शृष्टी में कोई भी चीज दुखवाली है ना तो कोई चीज आपको दुख दे रही, ना सुक दे रही, केवल प्रयोजन की पूर्ति कर रही देखो इसको कहते है प्रयोजन वान प्यास लग रही इस शरीर को इस शरीर जगत में है इसी जगत से हमने पानी पिया तो प्यास की त्रिपती हुई हाँ, जरासा उसमें सिकंजी मिल गया नीमू की सर्वत मिल गया, तो अवे इस्वर की बनाई नहीं इसमें यथा ग्यान यथा कार्मा अवे पढ़ा था ना जिसका जैसा ग्यान था जिसका जैसा कार्म था वैसे उसने अन को खाने लायक बनाया तो उससे आप का कई लोग कहते हैं बिलकुल ना समझे की बात क्या बढ़िया सर्वत विलाया मेरी आत्मा त्रिप तो हो गई है ना ऐसा कोई कहने वाला मिल जाता है आत्मा त्रिप तो हो गई आत्मा शान्त हो गई जरा सो जैसे हो कहे कि आत्मा शान्त हो गई उसको कहना न जाने कहां से आ गए मेरे सिर पे आज कायक लिए आये हो अब आत्मा क्या होगी अभी हम कहें अभी तो तुम्हारी आत्मा शांत हो गई थी तिर्प्त हो गई थी और इतने में तुम्हारी आत्मा परिशान हो गई गोले महराज यह हम केवल बोल चाल की बात में कह रही है भगवान की बनाई इस रिष्टी में जो जल है ना उस जल से प्यास हमारी सांत हुई तुम को लओ अपने एक फल लिया उस फल को खाया उससे हमारी भूख की सांती हुई सरीर का पोशन हुआ लेकिन जो सुकः दुख मिला उसलिए मिला क्योंकि ए फल मिल जाएगा तो मैं सुखी हो जाओंगा वो जो मन की धारना है अब यहाँ पर दो चीज़ है करेला है इस्वर स्रिष्टी है ना इस्वर स्रिष्टी है और उस करेले से जो मन में ए भाव आया कि यह महराज जे को बहुत परिय है यही बनाके खिलाऊंगा और महराज जे ने में कहा बहुत बढ़िया है इस सब का नाम हो गया जीज़ श्रिष्टी तो इसको समझाले बच्पन से हमने उस चीज़ खाया है इसलिए हमको उसका सुख मिला ऐसा फल कीवी दे दिया जाए सैधम को पसंद ना वे न्यूजिलेंड के आदमी के लिए वही जो है अम्रित आवो एक को अच्छा लगा एक को नहीं अच्छा लगा एक कौँसी स्रिष्टी है पक्का करो इस बात को मानसी स्रिष्टी है यह सबकी अलग-अलग है जीव स्रिष्टी है जो बस्तु दिखाई पड़ रही हमने सबेरे भी कहा था जिसको इंद्रिय देख सकती है जिसको हाथ पकड़ सकता है वो इस्वर की बनाई स्रिष्टी है और जिसको आख देख नहीं सकती अच्छे बुरे को सुख मिला दुख मिला जिसको हाथ पकड़ नहीं सकता वो सब है जीव की स्रिष्टी तो यह जो सुख और दुख मिला ना ए जीव स्रिष्टी से मिला ना कि इस्वर स्रिष्टी से घर से लड़के आओ और पेड़के निशे बैटो बढ़िया बिल्कूल बगीचे में बैठ जाओ गुलाब के फोल की दिख रहा है फोल का बगीचा है बहुत बढ़िया लेकिन उस्वर सृच्टी है उसके बीच में बैठ कर के अगर सुखी हो रहARD हो तो आपके मन की स्थिती है और उसके बीच में बैठके दुखी हो रहे हो तो आपके मन की पिस्तिती है वास्तों में गुलाब ना आपको सुख दे रहा है और ना ही आपको दुख दे रहा है कोशिश करना इस इन सारे से धान को समझ करने की बिल्कुल कोशिश करना तो ये अन्वय के तरीके से आप समझो, व्यत्रेक के तरीके से समझो, कि ये जो मन का बनाया हुआ संसार है न, वही हमको सुख और दुख देता है, मैं और मेरा पर, मैं और पर, मन के कार, असल में ये बाहर का जो ईश्वर का भगवान का बनाया हुआ दुनिया, भगवान न ए जीव किसी को सुख दुख नहीं दे रहे है। अगर इनसे सुख दुख हो रहा है, वो हमारे मन के कारण हुरा है। मन के कारण। इसको कहते हैं अन्वय और वितिपवय। अन्वय क्या? इस जगत में जब-जब मैं दुखी होता हूँ। जब जब दुखी हो रहा हूँ इस संसार में जब जब मैं दुखी हो रहा हूँ तब तब अपने मन के कारण यही बंधन है आपके दुख का कारण आपके स्वयम का मन है जीव बंध कृत धी मया आप जब जब आप बंधन में पढ़ रहे हो सुख दुख का अनभौ कर रहे हो कोई देवता नहीं आपके मन के कारण क्योंकि आप परिष्टिती को एक्सिप नहीं कर पा रहे हो जैसी परिष्टिती है उस परिष्टिती को आप सुख कार नहीं कर पा रहे हो तो उस परिष्टिती को आप किसी और को डालने के लिए तैयार हो जाते हो आमुक के कारण हमको दुख मिला देवता के कारण दुख मिला इस गरह के कारण दुख मिला परिष्टिती के कारण दुख मिला क्योंकि उस परिष्टिती को यह काते हो आप सुईकार नहीं करपा तो आप अपने मन को अपने मन की कमियों को किसी और पर डालते हो निथा तो कोई परिष्टिती हमको न सुख दे रही न दुख परिष्टिती है मात्र परिष्टिती है हमारा मन चाहता है कि ऐसा होवे वैसा नहीं हुआ तो हम हो गए दुखी और वैसा हो गया तो हम हो गए बस इतना है तो दुख दुख का कारण मेरा मन हो रहा है यह है अन्न पूरे जीवन में हमने ब्योहार में देखा, जब से जगे तब से देखा हमने, पूरा का पूरा देखा कि सुख दुख का कारण कोई ना व्यक्ति, ना बस्तु, ना परिश्टिती मेरा मन था, ब्यत्रेक काय का, जब यह मन सो गया, जिस समय मन सो गया, उस समय चाहे कोई हमार मोबाइल चुरा ले जाओए मन सो गया तो कोई हमारा कपड़ा पोटली ले जाओए उस समय दुख्य होंगे आप मन सो गया मने आप सो गए मन सो गया यानि आप गहरी नीन में चले गए गहरी नीन में चले गए तो चाहे कोई हमारी चीज ले जाओए चाहे कोई तोड़ा फौड़ी करे, उस समय हमको पता ही नहीं, तो हमको कोई सुख दुख नहीं हो रहा, जैसे जगोगे, मन को याद आया, अरे, मैंने यहां चीज रखी थी, कहां गई, आप दुखी होने लगे, किसके कारण, मन के कारण, मन के कारव, याद रखना, तो सुखती में, गहिदी नीद में मन नहीं है, तो सुख दुख का व्यत्रेक है, वहाँ न सुख है और न दुख है, तो चूँकि सुख और दुख दोनों हमारे मन के सापेच हो रहे हैं, मन है, तो सुख दुख है, मन सांत हो गया, सो गया, तो सु दुख दुख का मूल है तू हमारे ए मन का बनाया हुआ संसार इतिसी धम पक्का करना चाहिए अच्छा जब मन सुख दुख का कारण हमारा मन है तो तो दूसरे को दोस क्यों देना फिर वही आदा गया दोहा रजजब वाला क्या था हो रजजब दोस न दीजिये कोई कहे क्यों ही हस के उत्तर दीजिये हाँ बाबा यहों ही हस के उत्तर दीजिये हाँ बाबा यहों ही मुप फुला के नहीं कहा है हस के उत्तर दीजिये हाँ बाबा अरे महरा चोटे चोटे महापुरसों के जुक्तियां है इसी एक्ति से हमको मन को सांती मिल जाती है तो काये के लिए आप आने नहीं अमुक ग्रह हमारे खिलाप है कौन सा? मुले सनी हमारे चेकर पढ़ते हो क्यों पढ़ते हो? ओ दुनियादारी लोगों को पढ़ने दो उनको पढ़ने दो कम सकम बेदान का चिंतन करने वाला उसको नहीं ओ ठीक है अपनी जगापर जितना है हमने कर लिया लेकिन सुख और दुख का कारण हमारा अपना मन है अगर मन अच्छा होएगा न मन अच्छा होएगा तो बिलकुल आप जहां जाओगे सुखी रहोगे अब मन खराब होगा तो मन खराब होगा तो चाहे जईसे जाओगे अब मन ऐसा होएगे तो जहां जाओगे क्या होगे मन के हारे हार है मन के जीते बिलकुल एसारा संसार मन हो मही है अन्वय से बित्रेक से दोनों तरीके से आप निश्चे कर लो क्योंकि सुख और दुख का मूल कारण आपका मन है, कोई बस्तु नहीं है, पक्का किया जा रहा है, बस्तु इस्वर की स्रिष्टी में है, वो जगत है, बस्तु है, बस्तु तूट गई, बस्तु मिट गई, घड़ा तूट गया, यह अलग चीज है, लेकिन सुख दुख अल सुनार उसको कहींची लेकर काटता है जिसको आप बड़े अर्मानों से बनाएगा फिर उसको भठी में डाल करके उस समय दिल प्रसंद होता है नई डिजाइन का बनेगा है नई डिजाइन का बनेगा जब दिवाल तूटे कमरे की तो बच्चा चिलाएगा बच्चा कहएगा हाई हाई मेरा कमरा तूट रहा मेरा कमरा तूट रहा यहाँ पर मैं खेलता था और बड़े आदमी कहेंगे आप कोई नई डिजाइन का बढ़िया बनेगा है ना तो आप घबडाते क्यों हो सुख दुख का कारण आपके अपनी नासमझी से निकला है सुख दुख भगवान की बनाई स्रिष्टी से नहीं निकला है सुख दुख आत्मा से नहीं निकला है आत्मा आपका सत्यम ज्यान वनंतम ब्रह्म है भगवान की बनाई स्रिष्टी आनंद मई है इसलिए सुकधुख केवल आपके अज्यान से, अभि दीया से, नासमझी से निकला है और यह नासमझी मिटी सुकधुग गए, बेत्रेक है मन हटा, गैरी नींद में आपका सुकधुग केवल आपका सुकधुख, अन्वे बेत्रेक से द्रुण करो बिल्कुल पक्का करो इसले करें अन्वय वित्रे का अभ्याम धीमयो जीव बंध ए जीव का बंधन केवल बुद्धिगत है केवल बुद्धिगत धीमया बुद्धि के कारण ही मने यो मनुस्या राम कारण बंध मोक्षई फिर भगवान संकर्जी ने कहा है पारबती सुनो मैं दो लाइन में बताता हूँ बंधन और मुक्षई ज्यादा बड़ा पसारा नहीं दो लाइन में दो लाइन में मैं बताता हूँ ममेत बद्यते जन्तु दिर्मेत परम उच्छते ममेत बद्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत बहुत बड़ा उसी दिन भरभ मान लिया आपने जिस दिन किसी चीज को समझा कि यह मेरा है वहीं से दुख का वो दुख की माँ है दुख की दादी है दुख की नानी है जो कहो वहीं से सम निकलता है कहां से जिस चण आपने समझा कि एच चीज है मेरी समझा किस ने मन ने मन ने माना अब आप समझे कि कर 가운데 अब आयो उसे दिन के बाद आप रो रोते रो ह साल हम किसी को अपना मानते नए इसलिए हम रोते ही लिए बस एक कोई कोई कठिनाई नहीं है समझने में, कोई कठिनाई नहीं है, बहुत आसा, मानू और रो, आप क्या समझरें, अच्छा इस सरीर आपका अपना है, सास्तर में लिखा है कि सरीर के तीन असली गराहक अंतिजार कर रहें, शरीर को तीन लोग अपनी मानते हैं और उपक की इंतिजार कर रहे हैं चाहे जतना बढ़िया बढ़िया खिला के मोटा तकड़ा बनाओ कौन सबसे पहले तो सरीर को अपनी बनाने के लिए हमारे अगनी देवता तयार है ओ चाहे बहुत बढ़िया आज नहीं तो कल मेरे पास आवेगा और मेरा बोजन होएगा कब जब चिता पर चड़ोगी तब यही तो न आरे नहीं नहीं मैं तो महातमा बनूँगा लाल कप्ड़ा पहनूँगा तो मैं तो तो हमको नहीं जलाए जावेगा, घाबढ़ाते हैं, क्यों हो, दस नंपर बड़े बड़े कच्छुए हैं, अब तो पानी हो गया, लेकिन महात्माओं को जल में प्रवाहित कर दिया जाता है, तो जल में जो कच्छुए हैं, जो और जीव हैं, वो इंतिजार करते हैं, आवे वो कह रहा है मेरा है, और नहीं तो प्रतिवी मा कहती हैं, जीसी ना किसी दिन हम में तो यह है, आपका इस शरीर किसका है, अभी सबेदे भी सुना था, बेटे ने कहा मेरा मेरे पिताजी है, भाई ने कहा मेरा भाई है, पत्री ने कहा मेरा पती है, कितने लोगों ने इस श साब से चलाना चाहते हैं आपको हमको तो ओ द्रिश्टांत याद आ जाता है बिल्कुल वही द्रिश्टांत याद कि एक टीवी रखा हो घर में टीवी का भगवान के पास एक ही रिमोट होता है अभी तक आप बताओ टीवी का क्या हालत होगा जब दस रिमोट हो में तो आपका सरी टीवी है दुनिया में आपका सरी टीवी हो गया और दस नहीं पचासो रिमोट बांट दिये हैं पचासो रिमोट भाई आया उसने अपना बटन दबाया ऐसा काम करना चाहिए तुमको बहन आई बटन दबाया ऐसा करना चाहिए आपको, पतनी आई उसने बटन दभाया, ऐसा करना चाहिए आपको, हमारा बार्स आया, अपना बटन दभाया, सवाडिनेट हो ऐसा करना चाहिए तुमको, अब आप कल्पना करो कि मैं एक हूँ, पूरा का पूरा आप, और आप जिसकी ख्वाहिस को पूरा नहीं करोगे, वही आप से हो जाएगा, है ना, आप जगत में कितनों को आप सुखी रख सकते हो, यही कारण है कि आप पूरे परिवार को, अपने परिवार को सुखी नहीं रख सकते हो, दूसरे को तो जाने तो, परिवार में दस लोग हैं, दसों को आप प्रसंद नहीं रख सकते हो, कोई न कोई नरास तो होई जावेगा, मैं मान नहीं सकता, कोई न कोई तो मूटेणा किये रहेगा, अभी आया था ना, नानन्दा, कोई न कोई, सुख और दुख, हमारा सीधा कहना है, कि आप हो टीवी का एक डब्बा, और आपका रिमोट एक नहीं है, मुसीबत तो यहीं है, ना, दरजनों है, सब अपने अपनी हिसाब से आपको चलाना चाहे रहा है, हर आदमी आपको अपने अपनी हिसाब से, पती, पतनी, घर, भाई, बहन, मालिक, अच्छा, स्वामी जी भी तो आपको हमारे हिसाब से ठीक से बैठो, अभी सबेरे डाउटा था, कमर सीधी करके बैठो, अभी आगे आएगा, जीव की सिरिष्टी में भी दो भेद है, सास्त्री और असास्त्री, ऐसा भेदा आएगा, एक बंधन कारी, एक कल्यान कारी, तो सारा का सारा जितना सुक दुख है, ये बस्तु से नहीं निकलता, सुक दुख निकलता है कि ये बस्तु मेरी है, बस्तु, दोई पदे बंध मोक्षाया, निर्ममेति ममेति चा, ममेति बध्यते जन्तु, निर्ममेति परमुक्षेते, याद रखना चाहिए, दोई पदे बंध मोक्षाया, बंधन से मुक्ति के ल तो निर्ममेति परमुच्यते। दो लाइन में, मेरा है, इसी से आप हो गए बंद। अच्छा मेरा बनाया, अच्छा मेरे को दिखाओ ना। इसवर स्रिष्टी को मैंने सबीरे काता, आँच से देख सकते हैं, हाँ से पकड़ सकते हैं, आप दिखाओ मेरे पन को, दिखा नहीं सकते हैं। ओ है कहाँ पर मनु मई, वहीं से बंदन निकला। मनो मैश रिष्टी को किनारे करो आप मुक्तो हो एक छण में सुखी हो देरी कहा कोई देरी नहीं सब का सब दुख आपके अपने नासमझी के कारण है आपके जब भी आपको रोना आवे एक बात मैं पक्का कह रहा हूं चाहे आज समझो चाहे दस साल के बाद चाहे दस जनम के बाद जब भी आप दुखी हो आप तुरंट समझो एह हमारा दुख हो हमारे अपने ही भीतर की अविद्या से निकला है इसकी जननी हमारे अपने भीतर का नसमझी है अज्ञान है क्योंकि इश्वर किस्रिष्टी हमको दुख नहीं देती इश्वर किस्रिष्टी सुख भी नहीं देती दोनों बाते ए मन्नु मही है अगला इस लोग पढ़ो जी हो गया अब इतने में आप तो पक्का हो गया ना पढ़िए जी असत्य पिचवायार्थे सपना दो बध्यते नरह समाधी सुक्ति मुर्चासू सत्य पस्मिन बध्यते असत अपिचवायार्थे असत अपिचवायार्थे बाहर के जितने बिशय है वो जूटे होने पर भी कब कब जूटे होने पर स्वपन आदो बाहर के बिशय जितने भी बाहर के बिशय दिखाई पड़ रहे हैं ये सब जूटे हो गए असत हो गए इनका ब्यतिरेक हो गया कब स्वपन बाह बिशयों का स्वपन में ब्यतिरिक हो गया, जूटे हो गया, असत हो गया, तो उसके बाद भी सपने में तो आप सुखी दुखी हो रहे हो ना, बध्यते न रहां, क्यों कि सपने में आपने अपने मन से चीजों को बना लिया, मानसिक सिर्ष्टी बना लिया, एह हमकारा समझाने का तरीका मन से दुख सपने में भी आप सुखी हो रहे हो और दुखी हो जबकि अगर आप कहो कि बाहर की इस ब्यक्ति ने हमको दुख दिया तो बाहर के ओ ब्यक्ति सपने में नहीं है तो आपको दुखी नहीं होना चाहिए लेकिन सपने में बाहर का विशय नहीं है और उसके बावजूद आप कलपना खो गई, समाधी में ग्यानी है उसने समाधी लगा लिया, समाधी के समय में उसको कुछ ना तो मन का कलपना चल रही ना तो बाहर का भी से दिखाई पड़ रहा है, कोई न सुख न तो, सुपती अवस्था में सारा संसार, गहरी नीन में चले गए, तो सपना भी खतम, मन की कलपना भी खतम, और बाहर का जगत भी नहीं दिखाई पड़ रहा है, तो न सुखी और न कोमा में, मुर्चित अवस्था में, मुर्चित किसी बाई एक्सिजेंट, ऐसी अवस्था में चला गया, तो सात्य अपी, साती अपी, एतीनों अवस्थाओं में, कोई बाहर क अगर गहरी नीद में हैं और सेर आजाए तो भागो गयों समय, पहले जगना पड़ेगा, पहले समझना पड़ेगा कि सामने सेर है, तब मन कहेगा भागो ये चिलाओ, गहरी नीद में हो तो चाहे सेर आवे, चाहे साप आवे, चाहे, कोई दुख सुख नहीं होता, तो उस अब देखो एक द्रिश्टान बहुत बढ़िया ले रहे हैं इस द्रिश्टान को हमने कई बार प्रवचन में सुनाया होगा इस द्रिश्टान को साइध प्रवचन में इसके अधार पर कई बार हमने बताया होगा दूरदेशंगते पुत्रे जीवते वात्रतत्पिता बेप्रलंभकवाकेना मृतं मत्वा प्रारोधिती मृते पितस्मिन्वार्तायाम आशृतायाम नरोधिती अतासरवस्य जीवस्या बंधकृत्मानसम्जगत दूरदेशंगते पुत्रे हमारा पुत्र दूरदेश में चला गया बंबई कलकत्ता कहीं दूरदेश हमारा पुत्र चला गया वहां जाके कमा रहा है हो सकता है नोकरी कर रहा है ब्यापार कर रहा है कमाई कर रहा है जीवित है खा पी रहा है बढ़िया मोश कर रहा है कोई आकर के हमको कुछ उल्टी सीधी बात बता दे वे तुम्हारा बेटा तो मर गया तो रोगी की नहीं तुमारे गाउं की तरफ एक तरीका था कोई बच्चे के सिर पे कववा बैठ जा वे कववा बैठ गया कववा बैठ के उड़ गया सारा जो है घर के लोग परेशान कववा बैठ गया बड़ा अपसकुन हो गया बड़ा असुब हो गया पता नहीं क्या होगा तो उस बच्चे के नानी नाना को मौसी मासा के किशी को रिस्तेदार को जिससे अपना पन है उसको सूचना भिजवाई जाती है कि वो बच्चा मर गया जूट है और जो सूचना लेके जाता है उस अब सदेवदे होते हैं उसको तो पता है कि मारा नहीं बलकी बैठा था सिर्पे कववा ओ माराज जो नानी है हाई मेरा प्यारा बैठा दस पंदरा मिनट रो लिया न तो फिर तब बताता है अरे रो मत कंवा बैठा तूम वो दस पंदरा मिनट जो रोया वो वो कहते हैं उसका बुरी बला तल गई कोई रो लेवे तो बुरी बला तल गई ऐसा लोग उधर कि तरपर प्रदेश की बैट है उस तरब इसको मानते कववा बैठने पर अपसकुन मानते फिर कहते हैं कोई उसका आपसकुन है वो टल जाता, ऐसा लोग मानते हैं, तो अब जो पंदरा मिनट तक जो रोया, कि मेरा वो अपना कोई मर गया, वास्तों में मरा, ओ दुख कहां से निकला, बैटा तो जिंदा है, हमारे मन से निकलाना, हमने अपने मन में समझ लिया, कि मेरा वो बच्चा मर गया, तो मैं रोने लगा, मन से दुख निकला, आपकी समझ में से दुख निकला, ना पता लगता तो, अरे इसे चीजें घर में होंगी आपके, आपके घर में इसी चीजें होंगी, जिसके बारे में पता ही नहीं है, आप दुखी भी नहीं होंगे, एक सेड़ जी थे, वो या बड़िया ओ अपना जो है बड़िया तिजोरी रखे सेट जी और तिजोरी में अपना सोने का सिल्ली उठा उठा के रखे बच्चों को दे वई ना बच्चे विचारे जब देखें दिल में कसक हो वए हम भूखे मर रहें और रिख या रहे हैं ना जाने किसके लिए एक बच्चा बुद्धिमान था। दुष्ट आदमी। उसने पिताजी कहीं गए रिस्तेदारे में तो उनकी तिजोरी की चावी उसके हाथ लग गई। वो जाके जल्दी से जो है नकली दूसरी तिजोरी की चावी बनवा लिया। चावी बनाने वाले से। जहां चावी रखे रहते हैं वहीं रख दिया। दूसरी चावी उसके पास होई। अब समय के साथ में जब ओ देखे कि हमारे पिताजी कहीं बाहर गए हैं तगादा पर तो जाके तिजोरी खोले। उसमें से एक निकाला जाकर के पीतल की दुकान व पनवाया, नकली पीतल का और उपर से सोने का पानी चाड़ा दिया। और लाकरके ओ नकली वाला वहां रख दिया और असली वाला ले गया, बेचा खाया, मोच किया। तरीका उसको पता लग गया। और सेट जी आए, अपनी तिजोरी खोले, उनका सब ठीक ठाक है। कोई मराज हर महीने वो एक एक पार करता रहे और नकली वहां रखता जावे, पीतल वाला रखता जावे और असली वाला हाँ, साल भर के बाद में तिजोरी में जितने थे सब रह गए अब नकली, लेकिन सेट जी को कोई तुख नहीं, सबेरे तिजोरी खोले, अगर बत्ते लग लक्षमी जी कृपा करो, सब ठीक ठाक है, कोई दूख हो रहा है उनको, एक दिन उसमें से जरूरत पड़ी, एक को लेके गए, सुना भईया ले, इसको इसको पैसा दे दे, उसने जब उसको खरोच औरोच के देखा, चार तरीके से, यथा चतुर भीक अनकम परिक्षिते, निघरसन छेद अनता पताड नहीं, नहीं नहीं यह सोना नहीं यह तो पीतल है, नहीं में सोना रखा, नहीं नहीं पीतल है, जिक शिक हुई, और उसके बाद महरा जब आए सब चिक कराया, सारा का सारा तिजोरी का पीतल, अब सर पटत है, हाए, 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 दुख क अगर पीतल दुख देने वाला होता तो छे महीना पहले रोना चाहिए था उनको, वहां से नहीं, जब पता लगा न तब रोए न, पता नहीं था तो उनको कोई दुख नहीं था, जैसे किसको पता लगा, मन को, इसको हम कहरें मनु महिसरिष्टी, हमारी घर में, आपके घर मे कई चीजे गाइब हो गई हैं, आपको खबर ही नहीं है, दुख भी नहीं है, एक दिन पता लग जाओ है कि अरे वो चीज रखी थी, मिल नहीं थी, मिल नहीं थी, फिर देखो, दुख निकलता है मन से, इसलिए, इसलिए दुख और सुख इस भगवान की बनाई स्रिष्ट आगे अब एक दर्शन की बात हो गई बैयर्थमस्तु वाबाहियं नावारायतु मिश्महे प्रयोजनम पेक्षंतेना माना नीति ही स्थिति ही बिज्ञानवादी बऊधों का एक साका है नाम है योगचार चनिक बिज्ञानवाद। उनका दर्सन है चनिक बिज्ञानवाद। बस तो बाहर नहीं है बलकि हमारे मन के भीतर ही होती है यथा दृष्टी तथा दृष्टी मन के भाव का प्रक्षेपन मात रही बाहर का जगत है इसको कहते है बाईयार्थ बाईयार्थ माने जो बाईयार्थ दिखाई पड़ रहा है जहां दिखाई पड़ रहा है वहां नह कहते हैं बाई अर्फध से अगर आप ये कहोगे सब मनों मई है तो बाहर के जगत की बैर्थता हो जावेगी ना हृदा आकारम आदा तुम अगर ये कहोगे कि सब कसब हृदाये में जो एक तदाकार वritti होती है उसके कारण ही है सारा का सारा जगत दिखाई पड़ता है तो ए सारा का सारा ईश्वर की बनाई स्रिष्टी आपकी जूटी हो जाएगी सब का सब ए ए असथ हो जावेगा उसको कहते हैं बाई अर्थम अस्तुआव बाहर की चीज जितनी भी है वो ब्यर्थ हो जावे कोई बात नहीं हमको इसे कोई लेना देना नहीं क्योंकि ओ सब का सब हमारे बस में नहीं है पेड को मिटाना हमारे बस में नहीं है आकास को मिटाना हमारे बस में नहीं है वायू को मिटाना ना वाराई तुम इस महे इस्वर की बनाई स्रिष्टी को मिटाना हमारे बस में नहीं और प्रयोजनम अपेक्षन थे प्रयोजनम अपेक्षन थे ना जब सत्य का चिंतन किया जाता है तो प्रयोजन नहीं देखा जाता सत्य का बोध जब करना होता है तो प्रयोजन नहीं प्रयोजन सिद्ध होता है कि नहीं उसकी बात नहीं, सत्य के खोज में प्रमाण और प्रमे की मिमांसा की जाती है, नेत्र जब देखेगा तो बस्तु के रूपरंग को देखेगा, आपका प्रयोजन सिद्ध होता है कि नहीं सिद्ध होता है यह हमारी बात नहीं है, आँख द ना है आई नाक से धुरुगंद हम आपकी इसकी बात नहीं कह रहे हैं प्रमाण अगर नाक ठीक ठाक है तो आपको गंध आवे तो जब प्रमाण और प्रमे की चर्चा होती है तो प्रयोजन किनारे हो जाता है उसमें प्रयोजन की बात नहीं होती इसलिए जो है आप बाहर के जगत के प्रयोजन की चर्चा मत करो बाहर का जगत है कि नहीं है, है तो कैसे है मन के कारण सीधा हमारा कहना है कि बाहर का बना हुआ संसार दुनिया ए भगवान ने बनाया और मन में जो बना वो हो हमने बनाया हमारा सीधा सा बाहर की बनाई हुई शृष्टी ईश्वर की और हमारे मन की बनाई हुई जी होगी बाहर की बनाई हुई शृष्टी हमको ना सुख देती है और ना दुख देती है सुख और दुख बंधन हमको देती है हमारे मन की बनाई हुई शृष्टी हमारे मन की समझ से हमको सुख और दुख मिलता है अगले उसने पूछा फिर तो मने को सांथ कर लो जैसे योग दर्सन में कहा चित बृत्ति को सांथ कर लो मन को सांथ कर लो दुख मिठ जावेगा तो मन को सांथ कर लेते हैं दुख खतम तो थोड़ा सा अब दर्सन के विशे हैं तो हम लोग इसको सबें